अल्फाबेट इंक के मुख्य कार्यकारी सुंदर पिचाई को 2022 में लगभग 226 मिलियन डॉलर मिले, जो कि औसत कर्मचारी के वेतन का 800 गुना से अधिक था। रॉयटर्स की रिपोर्ट के मुताबिक कंपनी की फाइलिंग में दिखाया गया कि पिचाई के पेमेंट में स्टॉक रिवार्ड करीब 21.8 करोड़ डॉलर का रहा है। ये वेतन असमानता ऐसे समय में आई है जब गूगल की मूल कंपनी अल्फाबेट वैश्विक स्तर पर नौकरियों में कटौती कर रही है। सलमान खान स्टारर किसी का भाई किसी की जान बॉक्स ऑफिस पर बीते दिन रिलीज हो गई है। वहीं चार साल के लंबे इंतजार के बाद ईद के मौके पर भाईजान की फिल्म रिलीज होने पर फैंस के बीच खास एक्साइटमेंट है। हालांकि धमाकेदार प्रमोशन और फैमिली एंटरटेनमेंट फिल्म कमाई के मामले में बॉक्स ऑफिस पर कुछ खास कमाल नहीं कर रही है। इसका अंदाजा पहले दिन की कमाई के आंकड़े से लगाया जा सकता है। फिल्म का कलेक्शन सलमान खान के स्टारडम के उलट रहा है। इतना ही नहीं, खबरों के माने तो सलमान खान की किसी का भाई किसी का जान रणबीर कपूर की तू झूठी मैं मक्कार को टक्कर देती हुई नजर आई है। जनता दल के संसदीय बोर्ड के पूर्व प्रमुख उपेंद्र कुशवाहा ने केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के मुलाकात के एक दिन बाद शुक्रवार को कहा कि वह 2024 को लोकसभा चुनाव में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के लिए कोई चुनौती नहीं देख रहे हैं। दिल्ली से लौटने के बाद यहां हवाई अड्डा पर संवाददाता से बातचीत करते हुए कुशवाहा ने बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के विपक्षी एकता को लेकर किए जा रहे प्रयासों पर कटाक्ष करते हुए कहा कि जद के साथ मात्र वही दल है जिनके साथ राज्य में उनका गठबंधन है। दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल की आईएफएसओ यूनिट ने एक ऑनलाइन ट्रेडिंग एक्सचेंज के जरिए ऑप्शन ट्रेडिंग के नाम पर ठगी करने वाले साइबर अपराधियों के गिरोह का भंडाफोड़ किया। गिरोह को दुबई की मैडम नाम की महिला चला रही है। इस नेटवर्क के मुख्य दफ्तर जम्मू और बेंगलुरु में स्थित है और इसके तार पूरे भारत में जुड़े हैं। Intelligence fusion and strategic operations unit के डीसीपी प्रशांत गौतम के मुताबिक साइबर बदमाशों के एक गिरोह का भंडाफोड़ किया है, जो निवेश कराने के नाम पर हाई रिटर्न का लालच देकर लोगों के साथ ठगी करते हैं। राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के वरिष्ठ नेता अजीत पवार शुक्रवार को पार्टी की मुंबई इकाई का एक बैठक में शामिल नहीं हुए, जिसके बाद राजनीतिक गलियारों में उनकी भावी रणनीति को लेकर लगाई जा रही अटकलों का बाजार एक बार फिर गर्म हो गया। इतना ही नहीं, कर्नाटक चुनाव के लिए राकांपा द्वारा जारी पार्टी के स्टार प्रचारकों की सूची से भी अजीत पवार का नाम नदारद है और उनके इस कदम को लेकर ज्यादा सोच विचार नहीं किया जाना चाहिए। कांग्रेस सांसद राहुल गांधी को मोदी सरनेम मानहानि मामले में सूरत की एक अदालत ने दो साल की सजा सुनाई थी, जिसके बाद राहुल गांधी सांसद के रूप में अयोग्य घोषित किए गए और उनको सरकारी आवास खाली करने का आदेश दिया गया था। इसके बाद राहुल गांधी अपना सामान लेकर अपनी मां सोनिया गांधी के सरकारी आवास पर शिफ्ट हो गए। राहुल गांधी आज यानी 22 अप्रैल को 12 तुगलक लेन बंगला लोकसभा सचिवालय को सौंप देंगे।
समलैंगिक विवाह मामले में सोमवार को संविधान पीठ में सुनवाई नहीं हो पाएगी। दरअसल जस्टिस संजय किशन कौल और जस्टिस ए रविंद्र भट के न होने से सुनवाई टल गई है। इससे पहले भारत के प्रधान न्यायाधीश की डी वाई चंद्रचूड़ ने शुक्रवार को संकेत दिया था कि उनकी अगुवाई वाली उच्चतम न्यायालय की पीठ 24 अप्रैल को निर्धारित समय से एक घंटा पहले अदालती कार्यवाही शुरू करेंगे, लेकिन अब ऐसा मुमकिन नहीं हो पाएगा। जम्मू कश्मीर के पुंछ में बृहस्पतिवार को हुए एक आतंकवादी हमले में पाँच जवानों के शहीद होने के बाद बटा डोरिया क्षेत्र के घने जंगल में सुरक्षा बलों ने एक बड़ा तलाश अभियान शुरू किया है। शुक्रवार को इसी अभियान में ड्रोन और खोजी कुत्तों का इस्तेमाल किया गया। वहीं एक एसआई हेलीकॉप्टर के घने वन क्षेत्र की टोह ली। अधिकारियों ने शुक्रवार को यह जानकारी दी। बेंगलुरु के बाहरी इलाके देवनहल्ली में भारी बारिश के कारण केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह का शुक्रवार को होने वाला रोड शो रद्द कर दिया गया। भारतीय जनता पार्टी के सूत्रों ने यह जानकारी दी। पार्टी के प्रमुख चुनावी रणनीतिकारों को और प्रचारकों में से एक भाजपा के पूर्व अध्यक्ष शाह राज्य में 10 मई को होने वाली विधानसभा चुनाव से पहले प्रचार करने के लिए राज्य को दो दिवसीय दौरे पर यहां पहुंचे हैं। राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने शुक्रवार को कहा कि राजस्थान युवाओं के लिए रोजगार के सृजन में अग्रणी राज्य बनकर उभरा है, जहां राज्य सरकार लगभग डेढ़ लाख सरकारी नौकरियां दे चुकी है तथा लगभग इतनी ही नौकरियां देने की प्रक्रिया जारी है। गहलोत शुक्रवार को अजमेर में आयोजित मेगा जॉब फेयर को संबोधित कर रहे थे। उन्होंने कहा कि राज्य सरकार द्वारा लगभग डेढ़ लाख सरकारी नौकरियां दी जा चुकी है तथा लगभग इतनी ही नौकरियां देने की प्रक्रिया जारी है। साथ ही एक लाख नई सरकारी भर्तियों की घोषणा बजट में की गई है। आज देश भर में ईद का त्योहार बड़ी धूमधाम से मनाया जा रहा है। इस मौके पर पीएम मोदी ने ईद की बधाई देते हुए ट्वीट में लिखा, ईद उल फितर की बधाई। हमारे समाज में सद्भाव और करुणा की भावना आगे बढ़े। मैं सभी के अच्छे स्वास्थ्य और कुशल क्षेम के लिए भी प्रार्थना करता हूँ। ईद मुबारक। भारत और दुनिया के विभिन्न हिस्सों में लोग, विशेष पर मुस्लिम, शनिवार को ईद का त्योहार मना रहे हैं। विदेश मंत्री एस जयशंकर ने गुयाना की राजधानी जॉर्ज टाउन में जमैका की अपनी समकक्ष कैमिना स्मिथ के साथ शुक्रवार को चौथी भारत कैरेबिया समुदाय की मंत्री स्तरीय बैठक की अध्यक्षता की। इसके बाद उन्होंने त्रिनिदाद एवं Tobago, Saint Kitts and Nevis, Saint Vincent and Grenadines, Grenada और बारबाडोस के अपने समकक्षों के साथ द्विपक्षीय बैठकें की। विराट कोहली दिल्ली के पंजाबी लड़के इस वजह से अगर आप कभी उन्हें गांव के राजस्थानी अवतार में देख ले तो आपको ज़रूर थोड़ा अजीब लगेगा, लेकिन एक कलाकार ने राजस्थानी लुक में उनकी एक पेंटिंग बनाई है जिसे देखकर आप हैरान रह जाएंगे और आपको इसे ज़रूर देखना चाहिए।
एक नियोनेटल इंटेंसिव केयर यूनिट की नर्स ने जब अपनी एक मरीज को देखा जो 14 साल की उम्र में ही समय से पहले तीन बच्चों की मां बन गई थी, जिसे अपने बच्चों की देखभाल के लिए बहुत सी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा था। इस डर से कि उन सभी को फोस्टर केयर के लिए भेजा जाएगा और अलग कर दिया जाएगा, उसने उन सभी को अपने साथ घर ले जाने और उन्हें अपना बनाने पालने का फैसला किया। इस साल 22 अप्रैल के दिन ईद उल फितर मनाई जा रही है। इस ईद को मीठी ईद भी कहते हैं और ईद अल फितर भी। मुस्लिम इस दिन सुबह से शाम तक रोज़ा रखते हैं। ईद से पहले रमज़ान का पवित्र महीना होता है, जिसमें हर दिन रोज़ा रखा जाता है और सुबह सहरी व शाम के समय इफ्तार खाते हैं। आधे चांद को देखने के बाद ही दुनिया भर के मुस्लिम ईद का जश्न मनाते हैं। ईद सौहार्द का पर्व है, भाईचारे के पर्व है, जिसे सभी परिवार, दोस्तों और परिचितों के साथ मनाना पसंद करते हैं। यहाँ आपके लिए ईद के कुछ बेहद खास विशेष दिए जा रहे हैं, जिन्हें सभी को भेजकर आप भी ईद की मुबारकबाद दे सकते हैं। सोनम कपूर अपने फैशन को लेकर अक्सर चर्च में रहती है, जहां सेलेब्स और फैंस उनके लुक्स की तारीफ करते हुए नजर आते हैं, तो वहीं कई बार वह ट्रोलर्स के निशाने पर आ जाती है। इसी बीच हाल ही में हुई दिल्ली कैपिटल बनाम Kolkata Knight Riders IPL match में एप्पल के सीईओ टिम कुक के साथ मौजूद सोनम कपूर का लुक चर्च में आ गया है। वही लोग रिएक्शन देते हुए नजर आ रहे हैं। ऐसे ही कई लोगों ने कमेंट किया है, अब क्या शादी अटेंड करने जा रही है? परिणीति चोपड़ा इन दिनों प्रोफेशनल नहीं पर्सनल लाइफ के चलते सुर्खियों में छाई गई है, जहां एक्ट्रेस के आम आदमी पार्टी के नेता राघव चड्ढा से डेटिंग तो वही शादी की खबरें सामने आ रही है। वही अब उनकी शादी किस महीने में होगी, इस बात की जानकारी भी सामने आ रही है। वही इस खबर को जानते ही फैंस भी एक्साइटेड हो गए हैं और एक और बिग फैट वेडिंग देखने के लिए बेकरार हो गए हैं। बिहार में ईद के मौके पर पुलिस प्रशासन की ओर से खास तैयारियां की गई है। ईद की तैयारियां को लेकर जिला पदाधिकारी पटना डॉक्टर चंद्रशेखर सिंह वरीय पुलिस अधीक्षक राजीव मिश्रा ने कहा कि ईद उल फितर पर कानून व्यवस्था बनाए रखना प्रशासन की पहली प्राथमिकता है। सभी संबद्ध पदाधिकारी इसके लिए सजग, तत्पर एवं प्रतिबद्धता रहेंगे। उन्होंने कहा कि सभी स्तर, अंचल, अनुमंडल एवं जिला के पदाधिकारी अपने अपने क्षेत्रांतर्गत कर्तव्य के प्रति मुस्तैद रहेंगे और भीड़ प्रबंधन, सुरक्षा व्यवस्था और शुद्ध कानून व्यवस्था सुनिश्चित करेंगे। सभी प्रतिनियुक्त दंडाधिकारी एवं पुलिस पदाधिकारी संयुक्त इन निर्देशों का पालन करेंगे। राजधानी पटना में माफिया अतीक अहमद के पक्ष में शुक्रवार को लगे नारे पर बिहार की राजनीति गर्मा गई है। इसको लेकर नेता प्रतिपक्ष विजय कुमार सिन्हा ने शुक्रवार को महागठबंधन सरकार पर जमकर हमला बोला। उन्होंने कहा कि उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव ने अपने संबोधन में अतीक जी कहा जेडीयू, आरजेडी और महागठबंधन के लोगों ने अतीक के द्वारा विधायक राजू पाल के उमेश पाल की हत्या कराने का पहला सभी शोक संवेदना व्यक्त नहीं की। यहाँ महागठबंधन सरकार की तुष्टिकरण नीति का ही परिणाम है। आतंकवादी अतीक को शाहिद कहने वाले लोगों ने इस देश के लाखों शाहिद का अपमान किया है। बिहार में भीषण गर्मी और लू के बाद अब बिहार वासियों को थोड़ी राहत मिली है और तापमान में गिरावट दर्ज की गई है। राजधानी पटना समेत बिहार के कई जिलों में शुक्रवार से ही तापमान में कमी देखी गई है। कई जगहों पर हल्की तो कहीं मध्यम बारिश हुई है। कई जगहों पर तेज हवा भी चली। मौसम विज्ञान केंद्र पटना के अनुसार आज भी राजधानी पटना समेत 26 जिले में तापमान में पूरी तरह गिरावट रहेगी।